हेलो फ्रेंड्स, psychology की पाठशाला में आज का टॉपिक है methods of psychology, मनोविज्ञान की विधियां। यदि हम मनोविज्ञान के बारे में बात करें तो मनोविज्ञान का इतिहास ये कहता है कि पहले इतिहास की बात कर रहा हूं कि मनोविज्ञान आत्मा का अध्ययन है। बाद में कुछ लोगों ने कहा कि मनोविज्ञान चेतन अनुभूति का अध्ययन है। कुछ लोग और आए, उन्होंने कहा मनोविज्ञान मन का अध्ययन है। किसी ने कहा मनोविज्ञान चेतना का अध्ययन है। किसी ने कहा मनोविज्ञान व्यवहार का, मानसिक प्रक्रियाओं का और अनुभूति का अध्ययन है। तो हुआ क्या कि चाहे आप चेतना के अध्ययन की बात करें, चाहे आप व्यवहार के अध्ययन की बात करें, आप चेतन अनुभूति के अध्ययन की बात करेंगे, अध्ययन करेंगे कैसे? तो इसका उत्तर है कि अध्ययन करना पड़ेगा, किसी न किसी मेथड का उपयोग करना पड़ेगा और उस मेथड का उपयोग करने के बाद हम लोग चेतन अनुभूति, व्यवहार, मेंटल प्रोसेस या और कोई किसी का अध्ययन कर सकते हैं। तो मनोविज्ञान में बहुत सारी विधियां हैं और उन मनोवैज्ञानिक जो विधियां हैं उनमें से आज केवल और केवल दो विधियों की मैं चर्चा करने वाला हूं। और दोनों विधियां ऐसी हैं कि जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और दो विधि इसलिए भी करने वाला हूं कि समय बहुत ज्यादा ना हो जाए, जो हमारा वीडियो है वो थोड़ा सा छोटा बने। तो आज की जो दो मेथड है, एक का नाम है introspection और एक का नाम है observation. देखिए, introspection की बात करें, जिसको आप हिंदी में कहते हैं अंतर्निरीक्षण, यहां पर यह जो मेथड है वो मनोविज्ञान का सबसे पुराना मेथड है, ओल्डेस्ट मेथड ऑफ psychology कहें तो भी बिल्कुल ठीक है। और दूसरी चीज कि ये जो introspection है वो मोस्ट सब्जेक्टिव मेथड है। सब्जेक्टिव का मतलब है कि इसमें व्यक्ति खुद की जो फीलिंग्स है, खुद कैसा सोच रहा है, वो खुद को कैसी अनुभूति हो रही है उसके बारे में बता रहा है, तो उस दूसरा आदमी जज नहीं कर सकता। अब आप ये बताएं कि अगर आप मेरा वीडियो सुन रहे हैं और आप भी सुन रहे हैं और एक दूसरा व्यक्ति भी सुन रहा है, अब दोनों से पूछा जाए अच्छा ये वीडियो कैसा लगा, तो एक व्यक्ति कुछ और अलग तरीके की बातें करेगा और दूसरा व्यक्ति कुछ अलग तरीके की बातें करेगा। क्यों? क्योंकि दोनों उसको सुनने के बाद सेल्फ observation कर रहे हैं कि अच्छा कैसा लगा, अच्छा साउंड ठीक थी, टीचिंग मेथड ठीक था नहीं था, या पढ़ाने का तरीका ठीक था कि नहीं था। बहुत सारे जो डायमेंशंस पर आप विचार करेंगे। लेकिन अब आप, मैंने क्या कहा, इसमें सब्जेक्टिविटी है, आप अलग तरीके से सोचेंगे, दूसरा व्यक्ति अलग तरीके से सोचेगा एक ही घटना को। तो इसलिए यह कहा जाता है कि जो introspection मेथड है वो मोस्ट सब्जेक्टिव मेथड है।
इंट्रोस्पेक्शन मेथड किसने दिया? आपको स्कूल्स के बारे में तो जानकारी होगी होगी, और यदि आपने psychology के स्कूल्स के बारे में नहीं पढ़ा है तो अपनी ही psychology की पाठशाला में जितने भी स्कूल्स हैं उन सब स्कूल्स के ऊपर वीडियोस बनाए गए हैं, आप उन वीडियोस को जाकर देख सकते हैं। तो एक सबसे पुराना स्कूल है जिसका नाम है स्ट्रक्चरलिज्म, संरचनावाद। और संरचनावाद जिसमें दो नाम बड़े फेमस हैं, एक का नाम है विलियम वुंट और एक का नाम है टिचनर। तो जो वैसे तो ये कहा जाता है कि विलियम वुंट ने संरचनावाद की स्थापना की और कुछ कहते हैं कि टिचनर ने स्थापना की, क्योंकि बेस जो था वो विलियम वुंट ने रखा और उसका जो विकास है वो टिचनर ने किया था, ऐसा माना जाता है संरचनावादियों में। और संरचनावादियों में जो विलियम वुंट हैं उन्होंने कहा कि मनोविज्ञान क्या है, वो चेतन अनुभूति का विज्ञान है। चेतन अनुभूति को कहते हैं कॉन्शियस एक्सपीरियंस। और चेतन अनुभूति को आप जब इसके तत्वों से समझेंगे तो आपको बात समझ में आएगी कि चेतन अनुभूति में विलियम वुंट ने तीन तरह के कंपोनेंट की बात की। एक जिसको कहते हैं सेंसेशन, दूसरा जिसको कहते हैं फीलिंग और तीसरा जिसको कहते हैं इमेज। अब इसको समझे कैसे? इसको समझने का तरीका यह है कि आप, आप क्या हुआ कि आप गार्डन में गए और गार्डन में गए, आप बैठे हुए हैं आराम से, हरे भरे पत्तों को, फूलों को, सबको देख रहे हैं, लोग वहां पर खेल रहे हैं, लेकिन आप दूर से ही देखते हैं कि वहां पर एक बहुत छोटी सी बच्ची है। और जैसे ही आपने छोटी सी बच्ची को देखा, अब मैं क्या किसकी बात कर रहा हूं, कॉन्शियस एक्सपीरियंस, जो कि psychology का जो आधार है, जिसके ऊपर psychology बनी। तो कॉन्शियस एक्सपीरियंस कि आपने संवेदन में क्या हुआ, आपने उस लड़की को देखा, देख लिया। उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही आपको देखा तो आप में एक भाव उत्पन्न हुआ, और भाव, और कितनी प्यारी बच्ची है और कितनी सुंदर लग रही है, कितनी नॉटी है, आप क्या रहे, मतलब इसको देख के आपके अंदर खुशी हो रही है। तो किस चीज का भाव हुआ, खुशी का। मान लेते हैं खुशी का भाव उत्पन्न हुआ। अब खुशी का भाव उत्पन्न हुआ, फिर इमेज क्या है, जैसे ही खुशी का भाव उत्पन्न हुआ आपको एक मेमोरी में एक चीज, अरे मेरे दोस्त की बेटी भी ऐसी है, मैंने वहां पर बिल्कुल इसके जैसी एक लड़की देखी है, उसको कहते हैं इमेज। तो इन तीनों को मिलाएंगे, मतलब कि संवेदना, भाव और प्रतिमा को मिलाएंगे, उसको कहते हैं चेतन अनुभूति। और इसी चेतन अनुभूति का अध्ययन करने का जो मेथड है उसको कहते हैं इंट्रोस्पेक्शन। और इंट्रोस्पेक्शन दिया किसने था? दिया था विलियम वुंट ने और टिचनर ने। अब एक मेथड खत्म हो गया, दूसरे मेथड की बात करते हैं जिसको कहते हैं observation. Observation का मेथड किसने दिया था? वो दिया था व्यवहारवादियों ने। और उन्होंने, व्यवहारवादियों ने व्यवहार की बात की, जैसे कि संरचनावादियों ने चेतन अनुभूति या जिसको कहते हैं कॉन्शियस एक्सपीरियंस की बात की थी, वैसे ही जो व्यवहारवादी बिहेवियरिस्ट थे उन्होंने व्यवहार की बात थी की कि मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन। तो व्यवहार का अध्ययन करने के लिए उन्होंने एक विधि दी जिसका नाम है observation, प्रेक्षण या अवलोकन।
अब के observation की तरीके में और पहले के observation के तरीके में बड़ा अंतर था, लेकिन हम पहले के ही तरीके को पहले बात करेंगे और बाद में अभी जो मॉडर्न जो observation है उसकी भी बात करने वाले हैं। देखिए, observation करने का तरीका क्या है कि किसी भी घटना को, किसी भी व्यवहार को देखकर आप ऑब्जर्व करते हैं और आप देखकर ऑब्जर्व करते हैं और फिर उसको रिकॉर्ड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको यह कहा गया कि ऐसा करो कि भारत में, भारत में जो गांव हैं उन गांवों में दशहरा कैसे मनाया जाता है, जिसको आप विजयादशमी कहते हैं। तो आप कहेंगे कि सब सब जगह रावण जलाया जाता है, लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जहां पर दशहरा बिल्कुल अलग तरीके से मनाया जाता है। तो आप क्या कर रहे हो, आप वहां पर जा रहे हो और उस दशहरे के प्रोग्राम को या दशहरा जैसे मनाया जाता है आप उस प्रोग्राम को देख रहे हो। आप देख रहे हो मतलब आप ऑब्जर्व कर रहे हो। आपने ऑब्जर्व किससे किया? आपके आंखों से। Observation पांच सेंसरी ऑर्गन से हो सकता है। आंखों से हो सकता है, कान से हो सकता है, जीभ से होता हो सकता है, टंग से हो सकता है, स्किन से हो सकता है, जो आपकी पांच सेंसरी ऑर्गन है। लेकिन मुख्य रूप से observation दो से हो सकता है, एक आपकी आंखें और दूसरा आपका कान। तो मैं ये कह रहा था कि आपने विजयादशमी के कार्यक्रम को देखा, अब जैसे ही आपने देखा तो आपने क्या ऑब्जर्व किया, और फिर अब ऑब्जर्व करने के बाद आप क्या करते हो, उसकी एक रिपोर्ट बनाते हो, क्योंकि आप किसी के व्यवहार का अध्ययन कर रहे हैं, आप किसी घटना का अध्ययन कर रहे हैं, आप क्या एक रिपोर्ट बनाते हैं, उसे कहते हैं observation. अब observation दो तरह का होता है, एक पार्टिसिपेंट observation और एक होता है non participant observation. Participant observation जिसका हिंदी मीनिंग होता है सहभागी प्रेक्षण। अब यहां पर नाम से बिल्कुल क्लियर हो रहा है पार्टिसिपेंट observation, इसका मतलब यह कि आप उस घटना का जिसको आप ऑब्जर्व करने जा रहे हैं, आप जिस व्यवहार को ऑब्जर्व करने जा रहे हैं, आप क्या करें, आप जिसके भी व्यवहार को अध्ययन करने जा रहे हैं आप उसके साथ मिल जाएं। आप उसके साथ मिल जाएं मतलब कि आप उस घटना का एक अंग बन जाएं। अब उस घटना का जैसे ही अंग बनेंगे मतलब आपने उस घटना में सहभागिता कर ली, इसको कहते हैं पार्टिसिपेंट observation. और वहां पर रहकर आप ऑब्जर्व करें। आप एक, एक और एग्जांपल ले सकते हैं कि आप किसी क्लासरूम में बच्चे कैसे व्यवहार करते हैं टीचर के साथ, उसका आप अध्ययन करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्लासरूम में जाकर बैठना पड़ेगा। जैसा बच्चे कर रहे हैं वैसा आपको भी थोड़ा बहुत करना पड़ेगा, लेकिन वहां पर बच्चे ये जानेंगे कि आप उनका observation कर रहे हैं। तो एक इसमें दिक्कत है कि इसमें बच्चे अपने व्यवहार को चेंज भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि देखो ये मैडम, ये जो सर हैं, ये क्लास में इसलिए आए हैं कि ये हमारे व्यवहार का अध्ययन कर सकें, ये हमें ऑब्जर्व कर सकें। इसे कहते हैं पार्टिसिपेंट observation. एक दूसरा होता है नॉन पार्टिसिपेंट observation. बड़ा नाम से फिर ये क्लियर है, नॉन पार्टिसिपेंट मतलब कि आप बड़े न्यूट्रल होकर आप केवल ऑब्जर्व करते हैं।
किसी को नहीं पता होता है कि आप ऑब्जर्व कर रहे हैं। ये एक नेचुरल observation हो सकता है, ये एक तरीके का नेचुरल observation है कि घटना घट रही है, क्लास लग रही है, केवल आप दूर से किसी तरीके से आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चों को पता नहीं है और न ही आप क्लास में जाकर बैठे हैं। वो विजयादशमी का दशहरे का प्रोग्राम था तो आप उस दशहरे के प्रोग्राम में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, आप दूर से बिल्कुल इस तरह से कि आप उस प्रोग्राम में कोई पार्ट नहीं कर रहे हैं, किसी भी तरीके से आपने भाग नहीं लिया, आप केवल और केवल उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं और ऑब्जर्व करने के बाद आप उसकी एक रिपोर्ट बना रहे हैं। इसको कहते हैं नॉन पार्टिसिपेंट observation. इस observation में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहां पर पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप किस चीज का observation करने वाले हैं, क्योंकि व्यवहार के तो बहुत सारे पक्ष हो सकते हैं, तो आपको ये फिक्स करना पड़ेगा कि मैं इस व्यवहार के इस पक्ष का observation करना चाहता हूं, तो आप केवल और केवल उसी व्यवहार के पक्ष का अध्ययन करने के लिए उस घटना का इंतजार करेंगे कि जब वो व्यवहार घटित होगा। तो जब वो घटना घटी तब आपने ऑब्जर्व किया, और ऑब्जर्व किसने तरीके से हो सकता है, आप पार्टिसिपेंट observation भी हो सकता है, नॉन पार्टिसिपेंट के साथ मैं उसका हिस्सा नहीं हूं, मैं केवल ऑब्जर्व कर रहा हूं। तो ये तो हुआ आंखों से और कान से observation. लेकिन आजकल बहुत मॉडर्न तरीके आ गए। आज मॉडर्न तरीके का मतलब क्या है कि आप जो भी इलेक्ट्रॉनिक जो गैजेट हैं उनके द्वारा भी आप observation कर सकते हैं। वहां पर वो जो observation होगा वो नॉन पार्टिसिपेंट observation होगा कि ऐसा करें कि आप क्लास के बच्चों का बिहेवियर को ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं तो आप एक कैमरा लगा दें, आप वहां पर एक टेप, टेप रिकॉर्डर लगा दें, अगर कोई वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो वॉइस रिकॉर्डर लगा दें। आप किसी दूसरे तरीके से, किसी दूसरे गजट से आप उनको ऑब्जर्व करें और जब उसको रिकॉर्ड कर लें और रिकॉर्ड करने के बाद फिर अपनी एक रिपोर्ट बना लें। तो ये क्या है, ये दो मेथड हैं psychology के, introspection जो कि बहुत सब्जेक्टिव है, observation वो भी सब्जेक्टिव हो सकता है, कभी-कभी हम बायस कर देते हैं, हम पक्षपात कर देते हैं, हम एक घटना एक हो रही है हम उसका observation कर रहे हैं और हम सर, हम ये सोच रहे हैं कि नहीं नहीं वो लड़का तो अच्छा है, भले ही वो खराब काम कर रहा है वहां पर, लेकिन वो लड़का हम मान के चल रहे हैं अच्छा है, तो हम क्या है, हम रिपोर्ट में लिखेंगे कि वो लड़का बहुत अच्छा था। तो ये दो मेथड हैं। अब कल या जब भी हमारा नेक्स्ट psychology की पाठशाला का वीडियो आता है हम फिर एक नए मेथड्स पर चर्चा करेंगे और मैं ये मानकर चलता हूं कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। Thank you, thank you very much.